हाई दोस्तों मेरा नाम है परागपाल और आप सबका एक बार फिर स्वागत है मेरे इस नए वीडियो में दोस्तों आज इस वीडियो में हम बात करेंगे यूनिट वेट्स और डिफरेंट कंस्ट्रक्शन मटेरियल क्योंकि ये वीडियो बनाने का एक ही मकसद है कि आपको हर मटेरियल के यूनिट वेट्स पता होने चाहिए तो हमारा जो में इंपोर्टन्ट मटेरियल है वो है सिमेंट, PCC, RCC, सिमेंट प्लास्टर, बिटुमर, ग्लास और वाटर अब यह आप बोलेंगे सर, PCC तो हमारा मिक्स होता है, RCC तो हमारा मिक्स होता है, सिमेंट प्लास्टर तो हमारा मिक्स होता है लेकिन दोस्तों यह इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि आगे चलके आपको Estimation and Costing में इसका काम आएगा ठीके, तो देखिए सबसे important चीज हम सिमेंट से start करते हैं, सिमेंट का unit weight होता है, हमेशा unit weight जो होते हैं, यह आप हमें लिखता हूँ, हमेशा unit weight होते हैं, वो kg पर metric cube में गिने जाते हैं, सबसे पहली चीज, फिर वो कोई भी material हो, ओके, अभी हम सिमेंट की बात करते हैं, सिम PCC का जो unit weight है, वो है 2400, RCC का unit weight है 2500, ठीके, सिमेंट प्लास्टर का unit weight है 2000, ठीके, फिर bitumens का unit weight है, वो है 1340, ओके, ग्लास का unit weight होता है 2500, एंड वाटर का होता है 1000, ठीके, तो देखो, आपको सारे materials के unit weight मैंने एक साथ बता दिये, अभी आप जब interview के examination, interview के लिए preparation कर रहे हो, तो ये सारी चीज़े आपको धैन में रखने है, I hope कि ये वीडियो आपको काफी अच्छा लगा है, इस वीडियो से आपको सीखने को मिला होगा, तो दोस्तों, मेरे YouTube channel जिसका नाम ह और मेरे website जिसका नाम है civilnotes.com उसको भी visit करना मत भूलेगा, thank you so much, have a nice day, bye bye